तो आज जो यह वीडियो में बनाने वाला हूँ वो है इफ ट्रिपल टी एक ऐसा automation application है जिसको यूज करके आप काफी सारा काम जो है आपका automate कर सकते हैं इफ ट्रिपल टी को यूज करके आप आपके घरेलू जो चोटे मोटे काम होते हैं mobile की related वो सारे काम automate कर सकते हैं उसी के साथ में आपकी बिजनेस के लिए भी आप इस application को यूज कर सकते हैं जैसे कि example की तोर पर मैं automation का बात कर रहा हूं तो example बताऊं तो समझ लिजी कि आप जैसी ही घर पे पहुचे तो आपका phone जो है automatic wifi पर connect हो जाए और mobile लेटा बंद हो जाए इसी के साथ साथ अगर आप ऐसा automation set करना चाहते हैं कि कोई भी person अगर घर पे पहुच गया तो उस person का phone से automatically आपको आपके phone पर notification आजाएगा कि यह person जो है गर पे पहुच गया और ऐसी आप तीन चार पांच ची जितने भी आपका group के उपर भी set करना चाते है उस पर भी set कर सकते हैं उस group का कोई भी member जैसी गर पर या फिर एक specified location पर पहुचेगा आपको message आ जाएगा और ऐसे ही एक automatically save करवा देता हूं Google की spreadsheet पर तो इससे क्या होदा है कि जितने भी मेरे पास phone आ रहे हैं जितने भी phone calls जा रहे हैं सारा का सारा Google spreadsheet में save हो जाता है and मैं आपके मैं आसानी से देख पाता हूं कि मैं कि किदनी बज़े किसका call आया था and उसी के आगे अगर मैं कुछ notes वगेरा या आप कैसे आपके business और startup या फिर personal life में use कर सकते हैं उसका मैं example बदाता हूं समझ लेजी कि आपका girlfriend है boyfriend है या फिर parents है आपके किसी के भी phone के उपर आप चाहते हैं कि इनको किसका phone call आ रहा है इनको किसका phone call जा रहा है तो आप ऐसे spy तरीकी से इसको use नहीं कीजिएगा एक ऐस application purpose के लिए आप इसको use कर सकते हैं क्योंकि इसका आप गलत इस्तेमाल करोगे तो वह चीज़ अच्छी नहीं रहती हैं क्योंकि without किसी का consent लेके यह करना भी घलत काम है तो आप यह चीज़ जबी भी करोता आप सामने वाली की permission लेके ही करना and guys इस application को use करने के पहले आप सब सबसे पहले इनका terms and condition पढ़ लेना ताकि आपको एक better idea रहे कि आपका data जो है यहाँ पर सुरक्षित है या नहीं तो guys यह call लोग वाला automation किस तरीके से आप आपके personal life में and आपके startup या फिर business में कैसे use कर सकते हैं वो मैं आपको बताता हूं तो आप personal life में जो है आप as a educational purpose के ल लिए हैं आप इसका कोई भी wrong इस्तेमाल ना करें तो आपका समझ लिजी कि आपके गर में कोई भी girlfriend है आपकी boyfriend है आपकी wife है या फिर कोई भी XYZ member है and आप चाहते हैं कि उनके phone पर किसका phone आ रहा है and किसका phone call जा रहा है तो वो चीज़ करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है if triple d का application install करना है जो कि मैं आपको demo बताने वाला हूँ आज live कि किस तरीकी से application install करना है कैसे आपको automation को start करना है वो सारा चीज़ बताऊंगा and उसकी बाद में यह application install करने के बाद और automation set करने के बाद उस person की call पे जो भी phone आएगा और जो भी phone call जाएगा एक Gmail की Google spreadsheet पे save हो ज किए तो यही चीज आप आपकी startup और business में कैसे use कर सकते हैं आप आपके company का या तो एक personal device रख सकते हैं या फिर आपका salesperson या फिर marketing या फिर कोई भी employee है उसके phone में आप यह application install कर सकते हैं if triple d का and यही application install करने के बाद आप यह applet जिसको हम automation कहते हैं वो set कर दीजे तो इससे यह होगा कि उस person के phone call पे जितने भी phone आ रहे हैं जितने भी phone call जा रहे हैं वो सारे के सारे Google spreadsheet पर save हो जाएंगे and उस person को आप बोल सकते हैं कि यह Google spreadsheet है इसी को आप use करना and इसके आगे उसी spreadsheet पे आगे जो है आप कुछ और भी columns add कर सकते हैं जैसे follow up हो गया या fit notes हो गया ताकि इस किस तरह की से वह भी करना है तो आप वीडियो के अंत तक बने रही है तो चलिए सबसे पहले अभी हम हमारे phone call लोग का जो मैं आपको automation की बात कर रहा था उसको कैसे set करना है और कैसे तरह के से उसको use करना है वह जानते हैं तो चलते हैं हमारे phone screen के उपर सबसे पहले हमें ज लिग जाएगा एंड गाइस हमें यही application जो है इंस्टोल करना है इंस्टोल करने के लिए इंस्टोल पर टेप करना है तो इस application इंस्टोल हो चुकी है अब हम इस application को open करते हैं तो जैसी open करोगे तो आप यहां पर देख सकते हो यहां पर पढ़ पा रहे होगे automate work and home मतलब आप खूद का भी create कर सकते हैं साथ इसाथ में तो सबसे पहले जो है मैं login कर लेता हूँ तो को इस मैंने login कर लिया है अब login करने के बाद यहां पर आप देखोगे तो यहां पर एक माही एपलेट करके लिखा हूआ है निच्चे आप देखोगे तो एक explore का वटन है फिर यहां पर लिखा हूँ एक create तो create पर आप देखोगे तो if this then that मतलब अगर यह चीज़ होती है तो यह चीज के action पर आपको यह trigger करना है तो आप खुद का भी कुछ भी create कर सकते हैं जैसे यहां पर बहुत सरी आप explore करेंगे आपको आइडिया आ जाएगा है इन हम आगे आने वाली वीडियो में सारी चीज़े discuss करेंगे तो यहां पर बहुत सरी application को लेके भी automation जैसे YouTube हो इंस्टाग्राम हो गया phone call के related जो हम अभी देखने वाले वह हो गया Android SMS और इसी बहुत सारी चीज़े हैं तो हम बाद में सारी चीज़े discuss करेंगे detail में यहां पर जो भी आपकी activity होगी वह यहां पर show होगी तो मैंने पहले applets connect करके रखे हुए थे तो मैंने वह disconnect किये हैं ता phone log तो आप जैसी phone log लिखोगे तो मैं यह सारा का सारा जो applets में use कर रहा हूं वह आपको description में मिल जाएगा video के तो आप वहां से भी direct click करके आपके application में add कर सकते हैं तो यहां पर मैं आपको बता हूं यहां पर हम दो applets use करने वाले हैं तो एक applets use करता हूं जो भी call आ रहे हैं वह Google spreadsheet सेव करने QUE लिए एक applet जो मैं use करता हूं जो भी मेरे phone से phone call जा रहे हैं वो Google sheet में save करने के लिए एसे भी applet है जो एक ही automation में मतलब एक ही applet में तीनों जो काम हो जाते हैं आपके miss call जो भी है वो भी उसी spreadsheet में दिखेंगे जो phone लोग आपको लगा रहे हैं वो भी उसे में save होंगे जो phone आपको आ रहे हैं सामने से वो भी उसमें से save हो जागा बट मैं अलग-अलग use कर रहा हूं क्योंकि मैंने जो तीनों वाला try किया था तो इतना effective तरीके से चला नहीं था शायद वह बाद में अच्छे तरीके से जब हो जाए तो आप उसको use कर सकते हो तो सबसे वहले हम इसको use करने वाले एक यह है keep a phone call log in google drive तो यहां पर आप होगा हर time जब भी आप phone call करोगे मतलब आपकी site से और उसकी बाद में वह phone call आपकी Google spreadsheet में जाके save हो जाएगा साथ ही साथ में आपको date time and कितने seconds अपने बात की है मतलब कितने minutes अपने बात किये वह भी save हो जाएगी तो इसको हमें use करने के लिए कुछ नहीं करना है सिर्फ इ ताकि आप बेटर तरीके से समझ पाएं कि किस तरीके से application work करती है हम यहाँ पर continue पर click करेंगे जैसी continue पर click करेंगे तो यहाँ पर ही पूछ रहें कि आपका जो है phone call जो है Google Drive पे save हो जाएगा and अगर आप और भी कुछ भी account add करना चाहते हैं अभी मतलब अभी जो है मैं एक ह अगर आप चाहते हैं कि यही फोन को लोग दो तीन या चार एसी गूगल चीट अलग अलग परसन की गूगल चीट में जाके save हो जाए तो वह भी कर सकते हैं बड़ उसके लिए आपको प्रो मोड खरीदना पड़ेगा तो मैं recommend करूँगा अगर आपको जरुत होता होई प् करते हैं तो अभी यहाँ पर हमें done पर click करूँगा और आप देखोगे तो यह connect हो चुका है तो अभी हमें क्या करना है यहाँ अभी आप ऊपर देख रहे होंगे कि थ्री permission issues तो हमें इनको permission भी देनी है उसके लिए हम यहाँ पर click करेंगे display notification read call log and access contact तो हमें तीनों की permission जो ह है वह भी यूज़ करना चाहेंगे लोग और इसके साथ साथ यह पुछ रहे है कि run location android battery वाइफाइप फास्टर तो उसका भी हमें जरूरत नहीं है तो हम उसको यूज़ नहीं करेंगे मतलब अनेबल नहीं करेंगे अभी हम पीछे चलते हैं और फिर से यहाँ पर चलते हैं तो हम देख लेते हैं यहाँ पर एक चीज़ और देख रहे होगा कि आप अगर चाहते हो कि जब भी यह एप्लेट जो है जब भी यह automation रन हो तो आपको notification दीखे तो वह आप चीज़ अन्यबल कर सकते हैं अगर यह automation रन नहीं होता है फैल हो जाता है तो वह बहीं आपको notification आ इसको मैं hide कर दूँगा ताकि क्या है कि privacy concern के लिए अभी मैं call करूँगा कि ओके तो मैंने call कर दिया है तो अभी हम check करते हैं कि यह जो है कि एपलेट रन हुआ या नहीं हुआ तो उसके लिए हम आएंगे activity के उपर एंड यहां पर अभी हम refresh करेंगे तो यहां पर आप अभी देखोगे तो 547 का जो है एपलेट टर्न ओन हुआ है एंड हमारा phone call जो है से हुआ या नहीं हुआ है वह भी यहां पर दीखेगा तो अभी यहां पर तो नहीं दीख रहा है तो उसके लिए हम एक बार फिर से ट्राइब करेंगे पर फिर से हम हमारे automation के application में आ जाते हैं यहां पर फिर से इसको refresh करेंगे तो यहां पर आप अभी देख पा रहे होंगे एपले ट्रेन यहां पर आप देख पा रहे होंगे 11 जून टाइमिंग भी आ गया एंड यहां पर आपको call फोन नंबर भी दिख रहे होंगे पट यह मैं hide कर दूंगा privacy concern के कारण यहां पर आप देखो गया तो गूगल शीट क आपको इनकमिंग कोल के लिए कर सकते हूं तो मैं आपको लेकर चलता हूं मेरी कम्प्यूटर स्क्रीन पर आपको बताता हूं किस तरीकी से हमें Google गूगल स्प्रेडशीट में यह जो है कॉल लोग जो है दिखने वाला है यह मैंने कॉल लोग जो है आउटगोइंग कोल के लिए किया हूआ है सेम आपको इनकमिंग कोल के लिए भी सेट कर सकते हूं कुछ नहीं करना है वह एपलेट में निचे डिस्क्रिप्शिन बॉक्स कुछ नहीं करना है सिर्फ हमारे मॉबाइल फोन में गूगल शीट का एप्लिकेशन इंस्टल करना या फिर हमारे क्रॉम ब्राउजर पर जाके गूगल शीट डालना है और वहां पर आप देखोगे जो इमेल आईडी आपने इफ ट्रिपल टी अप्लिकेशन पर लोग इन क तो अब हम आ गए हैं हमारे गूगल स्प्रेड शीट पर जो गूगल शीट जो बलते हम तो यहां पर आप देख सकते हो हम आ गए गूगल शीट के ऊपर हमारे यह जो है दो ओटोमेशन आपको दिख रहे होंगे तो हमें जो है अब लेटेस्ट वाला देखना है यह यह जो यह application automatic ही करता है तो हम इस पर click करते हैं यहाँ पर आप देखो कि last open by me तो यह 550 बता रहा है बट मैंने open नहीं किया था यह open जो है application के if triple T की application से हुआ था क्योंकि उन्होंने जो है जो भी हमने outgoing call की थी वो save करने के लिए open करके यहाँ पर वो किया था यह सारा का लेटेस्ट वाला बता रहेता हूं तो यहाँ पर भी आप देख पा रहे होंगे जून 11 आपको अगर चीए तो मैं जूम करते था हूं तो यहाँ पर भी आप देख पा रहे होंगे जून 11 यहाँ पर जो भी phone number है एंड अगर आप उस person का contact number जो है save करके रखोगे तो नाम आ जाएगा एंड अगर contact number वो आपके phone में नहीं है save तो वो जो है blank दिखेगा आपको खाली दिखेगा तो आपको क्या करना है जब भी को को यह unknown person का call आए तो मैंने यह उन लोगों के लिए जो एज उनकी business है फिर startup में use कर रहे हैं तो तो आपको क्या करना है जब भी unknown number से call आए तो आप true caller इंस्टॉल करके रखिए and true caller पे click करते आप direct वहीं से contact save कर सकते हैं उनका नाम भी आपको पता करनी की जोरत नहीं क्योंक यहां पर आप देख रहे हो notes का तो यहां पर मैं बताना पूलिया है date and time phone number यहां पर जो है नाम person का दिखता है है यहाँ पर हम name लिख देते है यहां पर टॉटल time लिख देते हैं यहां पर notes and यहां पर follow-up लिख सकते हैं अगर आप as a business के लिए लिए आप यूज कर रहे हो तो यहां पर follow up या फिर जो भी आपको कुछ लिखना है extra वह आप यहां पर लिख सकते हो तो इसके साथ मैं अगर समय जी कि time को आपको minutes में करना है तो कुछ नहीं करना है यहां पर आप नया column add करके एक Google sheet में ही एक formula लगा सकते हो कि जब भी मतलब यहां पर एक entry होगी तो उसको divide by 60 कि किजिए and कितना जो भी answer आएगा वहां पर automatically say हो जाएगा तो वह अगर आपको चाहिए तो में next कि वेल्फ्रेंड बॉइफ्रेंड किसी के भी phone में भी आप चाहें अगर आप खुद के phone में भी चाहें तो आप यूज कर सकते हैं तक आपको कहीं पर भी काम आ सके एंड़ यह जो था वीडियो यहीं तक था